Welcome to Commerce Axis everyone. How are you all? आप लोगों की प्रिपरेशन कैसी चल रही है? तो आज आपको आपका टॉपिक तो दिखाई दे ही गया होगा, it's subject verb agreement, right? आज हम ये टॉपिक करने वाले हैं। ऑलरेडी मेरी बहुत सारी क्लासेस आपके साथ हो चुकी हैं जिनमें मैं आपको काफ़ी सारा जो टॉपिक्स हैं कवर करवा चुकी हूँ। आपने किया है मेरे साथ पार्ट्स ऑफ स्पीच, राइट? हाँ, तो इस पे मैंने बहुत सारे आपके टॉपिक्स कवर करवा दिए हैं। और दूसरा फिर मैंने आपके साथ कर लिया है आर्टिकल्स, और अभी मैं आपके साथ कर रही हूँ सब्जेक्ट वर्ब एग्रीमेंट, ठीक है। और इसके बाद मैं आपको करवाऊंगी मोडाल्स, और उसके बाद जो भी एक दो छोटे मोटे टॉपिक्स रह जाएंगे वो कंप्लीट करवाऊंगी, और उसके बाद आपका इंग्लिश का कोर्स खत्म हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद हम क्वेश्चन पेपर्स जो हैं वो प्रैक्टिस करेंगे, ऑलराइट। या फिर मैं आपको कुछ और एक्सरसाइज करवाऊंगी जो भी टॉपिक रिलेटेड है, तो वो सब होगा। आ, लेकिन जितना मैंने अभी तक आपको पढ़ाया है और आप Syllabus से मैच करते रहिएगा कि हाँ ठीक है ये चीज़ हुई है या चीज़ ये मिस हो गई है, तो उसके अकॉर्डिंग फिर हम अपना सब आगे प्लान करेंगे, ठीक है। मैंने आपको फर्स्ट क्लास में ही बताया था कि आपके माइंड में एक चीज़ बिल्कुल क्लियर होनी चाहिए, वो है आपका syllabus for that exam of that particular subject, ठीक है। तो इंग्लिश जैसे कि मैं आपको पढ़ा रही हूँ, तो आपको इंग्लिश का जो भी Syllabus में टॉपिक्स हैं आपको मतलब बाय हार्ट नहीं लेकिन एटलीस्ट रफ आइडिया होना चाहिए कि हाँ ये ये टॉपिक्स हैं और ये ये टॉपिक्स मेरे कवर हो गए हैं, ये मुझे समझ आ गए हैं, ये चीज़ में मुझे कंफ्यूजन है या जो भी है, है ना। क्योंकि आपको अपने दिमाग में ज़ीरो परसेंट डाउट लेकर जाना है एग्जाम हॉल में, क्योंकि एग्जाम जो है वो हमेशा अनप्रिडिक्टेबल होता है। आप कुछ एक्सपेक्ट मत कीजिए कि एग्जाम में ये आएगा वो आएगा। आपको क्या करना है, आपने अपनी जो प्रिपरेशन है वो हंड्रेड परसेंट रखनी है। आपको अपने कॉन्सेप्ट्स और बेसिक्स को बिल्कुल क्लियर रखना है, जहाँ पे कोई डाउट ना हो बिल्कुल भी किसी भी चीज से रिलेटेड। समझ रहे हैं आप लोग? यस। तो जितना मैंने आपको अभी तक करवा दिया है फिफ्टीन क्लासेस में, आप आ, मुझे बताइए कि आपको अगर उसमें कुछ भी कंफ्यूजन है तो हम उस चीज़ से डील करेंगे और उस चीज़ को सॉल्व करेंगे, ठीक है। फिर मैंने आपको बताया कि हमें क्या करना है, हमें जितना पढ़ाया जाता है हमें उतना पढ़ना है, प्लस हमें रिवाइज करते हुए चलना है। क्योंकि क्या होता है कि हमने आज अपनी क्लास ले ली, ठीक है, अब हमें फर्स्ट क्लास में क्या करवाया था हमें याद नहीं, समझ नहीं, पता नहीं। और आपको मैं एक और बात बता दूं कि ग्रामर जो है वो बहुत ही इंटर रिलेटेड है। अगर आपको मैं कुछ प्रीवियस क्लास में बता दिया है मैंने, तो उसका यूज जो है वो आज की क्लास में भी होगा। और आज की क्लास को आपको अच्छे से समझने के लिए आपको प्रीवियस जो क्लासेस हैं वो अच्छे से समझी हुई होनी चाहिए, ठीक है। इसीलिए मैं आपको बार-बार बोलती हूँ, अगर आपने, अ, कुछ क्लासेस स्किप कर दी हैं या फिर कुछ क्लासेस के टॉपिक्स को आपने स्किप कर दिया है तो आप ऐसा मत कीजिए, क्योंकि फिर आपको आगे की जो होगी, अ, प्रॉब्लम वो खुद ही फेस करनी पड़ेगी। फिर आपके दिमाग में फिर वो डाउट्स पाइल अप होते रहेंगे, तो आपको पाइल अप कुछ भी करना नहीं है बिल्कुल भी, ठीक है। तो ये तो हो गई आपकी बहुत लंबी चौड़ी अभी बात। चलिए, सो अब हमने सब्जेक्ट वर्ब एग्रीमेंट के जो है रूल्स सीखने हैं। रूल्स क्या होते हैं वो मैं आज आपको हाफ करवाऊंगी, कल हाफ करवाऊंगी, ठीक है। उसके बाद ये टॉपिक क्या हो जाएगा हमारा कंप्लीट। चलिए, तो अभी आपकी स्क्रीन पर आप देख सकते हैं रूल नंबर वन दिख रहा है आपको। Is it visible to you all? If subject is singular then verb, uh, then it takes singular verb. देखिए, अगर सब्जेक्ट जो है वो सिंगुलर है तो उसका वर्ब भी क्या होगा, सिंगुलर होगा। ये मतलब इतनी सी बात है। सब्जेक्ट सिंगुलर तो वर्ब सिंगुलर। क्या ये बात समझ आई है? इस तरीके से लिख कर रखिएगा, सब्जेक्ट सिंगुलर तो वर्ब भी सिंगुलर। जैसे कि ही राइट्स नॉवेल्स, वो नॉवेल्स लिखता है। ही जो है subject of this sentence is a singular, ये सिंगल पर्सन है, है ना। तो इसका जो वर्ब रहेगा वो क्या होगा, वो किसमें होगा, आपका सिंगुलर में होगा। देखिए, हमारे टेंस में हमने पढ़ा है, सीखा है कि अगर जब भी हम किसी सिंगुलर, अ, इंसान की बात करते हैं या थिंग की बात करते हैं तो उसके साथ जब हम वर्ब लगाते हैं तब उसके साथ एस या ई एस को हम ऐड करते हैं। इससे हम बता, अ, बताते हैं कि वो चीज जो वर्ब है वो सिंगुलर के लिए यूज हुआ है। ऐसा करते हैं हम, राइट। जैसे कि एस का तो एग्जाम्पल ये है और, अ, ई एस का ये है, Ram goes to school daily. पढ़ा आप लोगों ने, Ram goes to school daily. जो राम है this is your singular subject है ना, सिंगुलर सब्जेक्ट है ये। और जो ये गोज है ये भी आपका सिंगुलर वर्ब है, क्योंकि हमने गो, हमारी नॉर्मल लाइफ में क्या होता है, ये गो होता है, हमने इसके साथ ई एस को ऐड किया है, गोज।
ठीक है, so Ram goes to school daily. तो ये चीज आपको अब समझ आई है, ठीक है। कुछ एक्सेप्शन है यहाँ पर, जैसे कि आई जो है वो हमेशा एम एंड वॉज को ही अपने साथ लेता है, ठीक है। जैसे I am very happy, मैं बहुत खुश हूँ, ठीक है। या फिर हम लिखते हैं I was absent in yesterday's class, ऐसा, ठीक है। तो आपको नोट करने वाली बात यह है कि हम यहाँ पे एम यूज कर रहे हैं और यहाँ पे वॉज यूज कर रहे हैं। हम कभी ऐसा नहीं लिखेंगे आई वर एब्सेंट, वर नहीं होगा, यहाँ पे एम होगा या वॉज होगा, वो डिपेंड करता है कि आप किस कॉन्टेक्स्ट में, किस टेंस में बात कर रहे हैं। क्लियर हुई ये चीज? Next, you takes were. You जो है हमेशा ही वर लेगा। यू तो आप एक सिंगुलर इंसान के लिए भी यूज करते हैं, जैसे कि you were standing there, आप वहाँ पे खड़े थे, ठीक है, you were standing there, आप एक पर्सन की बात कर रहे हैं यहाँ पर, लेकिन यू जो है वो वर ही लेगा, वॉज नहीं लेगा। वॉज सिंगुलर के लिए यूज होता है, लेकिन हम यू के साथ वर ही हमेशा यूज करेंगे। तो ये आपको रूल समझ आया, रूल नंबर वन। बहुत डिफिकल्ट नहीं है, बस याद करना है और नोट डाउन करके अच्छे से अपनी नोटबुक में रखना है और उनको बार बार रिपीट करते रहना है, ठीक है। अभी जैसे मैं आपको फिफ्टीन रूल्स दूँगी तो आप अभी सोने से पहले कम से कम ये फिफ्टीन रूल्स को चार से पाँच बार पढ़ लीजिए, सिर्फ याद हो नहीं हो that is the different thing all together, लेकिन आप क्या करेंगे, आप एक बारी इन सबको एक बारी रीड आउट कर लेंगे अपने जल्दी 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 या फिर धीरे धीरे, जैसे भी आपकी स्पीड है, ठीक है। चलिए, so next one is your rule number two. If subject is plural then it takes plural verb. तो जैसा रूल नंबर वन था वैसा ही रूल नंबर टू है। अगर आपका सब्जेक्ट है प्लूरल में तो आपका वर्ब क्या होगा, प्लूरल में, ठीक है। जैसे कि they are playing football, they आपका यहाँ पे सब्जेक्ट है और ये क्या है, प्लूरल में। दे मतलब बहुत सारे लोगों की बात हो रही है तो यहाँ पे आर लगाएँगे हम, इज नहीं लगाएँगे, है ना। इज फॉर सिंगुलर सब्जेक्ट और आर जो है आपका प्लूरल के लिए है। आर की जगह हम वर भी यूज कर सकते हैं यहाँ पर।
ठीक है, ये चीज क्लियर हुई। Next, students are playing, uh, are planning to go on a trip. जो स्टूडेंट्स हैं वो प्लान कर रहे हैं ट्रिप पर जाने के लिए। तो यहाँ पे नोट करने वाली बात है, स्टूडेंट्स ये स-, आपका क्या है, प्लूरल में है, इसीलिए आपका जो ये वर्ब है, आर ऑक्सिलरी वर्ब जो है आपका, किसमें होगा, प्लूरल में होगा। समझ आई? ये तो इजीएस्ट वन है, बहुत हार्ड नहीं है ये रूल्स, पर यही है कि रूल्स हैं, आपको एक बार ही पता चल जाएँगे, आपके दिमाग में वो चीज़ डल जाएगी ना, तो आपको चीज़ों की क्लैरिटी हो जाएगी और आप उनको स्पॉट करने लग जाएँगे, डिफरेंस करने लग जाएँगे, है ना। मैंने आपको बताया है पहले भी कि आपको रूल्स की क्लैरिटी होनी ज़रूरी है। अगर आपको पता ही नहीं होगा कि ऐसा रूल भी है कुछ, तो आप फिर मतलब क्या ही अप्लाई कर पाएँगे उसमें। If two singular nouns are joined with and, then the verb is plural. देखिए, कोई भी दो नाउन्स हैं, सिंगुलर नाउन, सिंगुलर सिंगुलर, ठीक है, मतलब एक एक नाउन है, उनको हम ज्वाइन कर देते हैं एंड से। एंड आपका कंजंक्शन है, याद है, हम किसी भी चीज को एंड से क्या करते हैं, एडअप कर लेते हैं, उनको एक चीज में ला लेते हैं। यस, तो जब हम दो नाउन को एंड से एक साथ कनेक्ट कर दे रहे हैं, तो जब वो उनका वर्ब होगा उन दोनों नाउन का, लेट्स से वन एक वर्ब, अ, आपका नाउन है और टू आपका एक नाउन है, इसके बीच में हमने लगा दिया एंड। अब जो इसके आगे वर्ब होगा ये होगा प्लूरल में। ये इतनी सी बात है, क्या क्लियर हुई है ये बात? जैसे कि रिया एंड राम, यहाँ पे राम होना चाहिए था, Ram go to same school. जो रिया और राम है वो सेम स्कूल में जाते हैं। हमने अभी मैंने आपको बताया था, सीखा था, Ram goes to school, right, मैंने आपको बताया था। अब यहाँ पे जो आपका सब्जेक्ट था Ram, that was singular, that is why the verb it has taken was also singular. But see the sentence, यहाँ पे आपके दो, अ, नाउन्स हैं और ये दोनों नाउन को हमने एंड से क्या किया है, कनेक्ट कर लिया है। अब इन दोनों नाउन के लिए हम एक वर्ब यूज कर रहे हैं सिंगुलर, गो, तो ये जो होगा वो किसमें होगा, प्लूरल में होगा। Is this clear to you all? Yes. Next, our television and wifi system are connected. एक टेलीविजन और वाईफाई सिस्टम है जो कनेक्टेड है। अब यहाँ पे हमने क्या यूज किया है, आर। ऑल्दो एक टेलीविजन और एक ही वाईफाई की बात हो रही है, लेकिन अब जो ये दोनों नाउन्स हैं they are connected by and.
समझ रहे हैं आप लोग? तो यहाँ पे जो आपका ऑक्सिलरी वर्ब है it's in plural. Rule number 4, if two singular nouns are joined with and but before them there is each, every, none, etc. are used, then it takes a singular verb. अभी मैंने क्या बोला है ये पूरा सेंटेंस आप लोग अपने दोबारा रीड आउट कीजिए। समझ आया? नहीं? कोई बात नहीं। देखिए, कोई भी दो सिंगुलर नाउन्स हैं जिनको हमने एंड से जोड़ लिया है, जैसे कि अभी हमने किया था, लेकिन यहाँ पे एक और कंडीशन है, but before them there is, पर उनके आगे आपने लगाया है ईच, एवरी एंड नन या कुछ ऐसे ही वर्ड्स, तो फिर हम क्या करेंगे, उनका वर्ब जो होगा उसको हम सिंगुलर में लेंगे। यहाँ पे हमने क्या किया था, प्लूरल में लिया था, यहाँ पे क्या है, सिंगुलर। जैसे कि each member and each, uh, non staff of the company was invited. Each member, देखिए एक मेंबर और ईच नॉन स्टाफ जो है of the company was invited. यहाँ पे देखिए जो ऑक्सिलरी वर्ब है it's in singular form, singular में है ये। वैसे ही every student and every teacher has their respective duties. यहाँ पे ये देखिए हैज सिंगुलर में है ये, नहीं तो प्लूरल के लिए हम क्या यूज करते हैं, हैव। तो इसका बेसिकली आपका क्या बनता है, जैसे कि मैंने अभी बताया आपको, एक ये नाउन हो गया आपका, एंड से हमने दो नाउन को जोड़ दिया, ठीक है। अब इनके आगे हमने ईच लगा दिया या एवरी लगा दिया या नन लगा दिया, ठीक है। तो आपका जो वर्ब होगा वो कौन सी फॉर्म में हो जाएगा, सिंगुलर फॉर्म में। इस सेंटेंस का मतलब ये है। क्लियर हुई ये चीजें? चलिए very good. Rule number 5, if two singular nouns are joined with and to express something about a person, thing or expression, then it takes singular verb. देखिए कोई भी दो, अ, नाउन्स हैं उनको हमने एंड से जोड़ा है। अभी हमने, मैंने आपको क्या बताया था, कि एंड से जोड़ने पर दो सिंगुलर नाउन्स को हम plural form of the verb लेते हैं, लेकिन जब हम एक्सप्रेस करते हैं अबाउट अ पर्सन, थिंग और एक्सप्रेशन, मतलब उस चीज को मतलब एज अ वन लेकर, जैसे कि आपको अभी समझ आएगा, bread and butter is my favourite breakfast. देखिए ब्रेड और बटर दो डिफरेंट नाउन्स हैं, लेकिन हमने इसको मतलब एक ही साथ यूज किया है। जैसे कि ब्रेड और बटर हम एक साथ ले रहे हैं, वो मेरा फेवरेट क्या है, ब्रेकफास्ट है। सो, इसीलिए हमारा यहाँ पे इज जो है ऑक्सिलरी वर्ब सिंगुलर में है। क्या ये चीज क्लियर हुई? हम एक ही एक्सप्रेशन को यहाँ पे एक्सप्रेस कर रहे हैं। जैसे कि crown and glory comes with great responsibility. अब यहाँ पे क्राउन एंड ग्लोरी है, ये दो डिफरेंट नाउन्स हैं, but we are using together them as one thing to express a one expression. तो इसीलिए जो कम्स है इसके आगे हमने क्या ऐड किया है, S, to make it singular. तो इसीलिए ये सिंगुलर वर्ब बनता है आपका। ठीक है, all right, next rule number 6, if two nouns और प्रोनाउंस आर जॉइंड विद, जब दो नाउन या प्रोनाउन हम ऐड करते हैं किससे, as well as, in addition to, besides, like, unlike, with, along with, together with, accompanied by, led by, headed by, guided by, controlled by, etc., etc., then the verb is according to the noun or pronoun gives, uh, given, uh, in the first case. तो जो नाउन या प्रोनाउन जिस वे में दिया होगा आपके सेंटेंस में, उसी के अकॉर्डिंग आपका वर्ब होगा। जैसे कि Riya along with her family is visiting, uh, my place today. Riya जो है आपका फर्स्ट जो यहाँ पे प्रोनाउन है, this is Riya and this is a singular form, है ना, एक ही नाउन है ये, एक ही बंदी है ये रिया। आप देखिए आगे हर फैमिली, ये भी एक नाउन है, उसका परिवार, ठीक है, लेकिन अलोंग विद आ रही है वो मेरे घर पे आज विजिट करने। आपने यहाँ पर जो ये ऑक्सिलरी वर्ब है ये किस पर डिपेंड कराया है, रिया पर, जो फर्स्ट केस था आपका रिया, इसीलिए ये किस फॉर्म में है, सिंगुलर फॉर्म में। समझ आई आपको? नेक्स्ट एग्जाम्पल एक और देख लीजिए, you unlike your group always perform well.
तुम अपने ग्रुप की तरह नहीं हो, आप हमेशा अच्छा परफॉर्म करती हो, है ना। यहाँ पे अगर यू जो है यहाँ पे परफॉर्म पे को क्या कर रहा है, आइडेंटिफाई कर रहा है। समझे आप लोग? बहुत डिफिकल्ट नहीं है चीज़ें, अगर हम चीज़ों को इन ज्वाइन करते हुए चलते हैं। और एक बार जो रूल्स मैं बता रही हूँ ये एक बार शायद आपको क्लियर ना भी हो, लेकिन मैंने जैसे बताया आप बार बार इनको क्या करेंगे, रीड आउट करते रहेंगे। चलिए rule number seven, if two subjects are joined by not only but also या फिर नीदर नॉर या फिर either or, then the verb follows its nearest subject. तो जो वर्ब की फॉर्म होगी वो किस पे डिपेंड करेगी, जो उसका सबसे पास में सब्जेक्ट होगा। जैसे कि आपने नीदर के बाद एक सब्जेक्ट लिखा, उसके बाद नॉर के बाद एक सब्जेक्ट, सब्जेक्ट मतलब नाउन, ठीक है, नाउन लिखा या प्रोनाउन लिखा, तो जो ये वर्ब है जो आने वाला है ये डिपेंड करेगा आपके नियरेस्ट वन पे, तो ये सेकंड पे डिपेंड करेगा। क्लियर हुई ये बात? बहुत डिफिकल्ट बात नहीं है। Not only Riya but also other children were playing football. सिर्फ रिया ही नहीं बाकी बच्चे भी फुटबॉल खेल रहे थे। अब देखिए अदर चिल्ड्रन, तो हमारा ये सब्जेक्ट जो है ये सेकंड सब्जेक्ट है और रिया हमारी फर्स्ट सब्जेक्ट है। यहाँ पे जो वर है ये हमारा वर्ब है, तो ये किस पे डिपेंड हुआ, ये वॉज हमने लिखा नहीं, रिया के अगर अकॉर्डिंग लिखते तो यहाँ पे वॉज होना चाहिए था, लेकिन क्योंकि ये नियरेस्ट इसका सब्जेक्ट क्या है, चिल्ड्रन, और चिल्ड्रन क्या है, प्लूरल, तो इसीलिए ये भी प्लूरल फॉर्म में होगा। समझ आया है? चलिए जैसे एक और एग्जांपल देख लीजिए, neither you nor she was watching the movie, ना ही तुम ना ही वो मूवी देख रहे थे। अब देखिए अगर यहाँ पे एक आपका, अगर क्या है यहाँ पे यू एक सब्जेक्ट है और जो शी है ये आपका सेकंड सब्जेक्ट है, ठीक है, लेकिन आप जब यहाँ पे वर्ब देखेंगे वो क्या है, वॉज, वर नहीं है। यू पर हमारा वर डिपेंड करता है, लेकिन यहाँ पे हमने वर नहीं किया क्योंकि ये जो वर्ब है वो अपने नियरेस्ट सब्जेक्ट को लेगा और नियरेस्ट सब्जेक्ट क्या है, सिंगुलर में है, and that is she is in singular, इसीलिए आपका वर्ब भी यहाँ पे क्या हुआ है, सिंगुलर। क्लियर हुई ये बात?
चलिए very good. So rule number 8, if subjects are joined with not, but, slash not, then the verb follows that subject which is not with the subject not. ओहो, हाँ समझ आया? <laughs> कोई बात नहीं। The verb follows that subject which is not with the subject not. कोई बात नहीं, अगर आपको कई बार क्या होता है कि जब हम, अ, डेफिनेशन देखते हैं तो हमें क्लियर नहीं होता, इसीलिए मैं आपके लिए एग्जाम्पल्स लेकर आती हूँ, है ना, क्योंकि मैंने आपको पहले भी बोला है हम ग्रामर को विदाउट एग्जाम्पल कर ही नहीं सकते। अगर आप कहीं से भी ग्रामर विदाउट एग्जाम्पल पढ़ रहे हैं ना, तो वो आपके लिए लॉन्ग टर्म नहीं है। आप देख लीजिए example, not her but her friends were at the party. देखिए इसमें ये कहना चाहता है जो ये सब्जेक्ट, इसमें आपको दो सब्जेक्ट मिलेंगे जो कि ज्वाइन होते हैं या तो नॉट बट से या फिर नॉट से, ठीक है। तो इसमें क्या होगा, जो आपका वर्ब होगा वो उसको फॉलो करेगा जो नॉट, ये नॉट लगा हुआ है ना, इसके साथ जो सब्जेक्ट है वो उसके साथ नहीं होगा। तो अगर इसके आगे नॉट लगा हुआ है हर के आगे, तो वर्ब इस पे डिपेंड नहीं करेगा, वर्ब दूसरे सब्जेक्ट पे डिपेंड करेगा। समझे? जैसे कि एक बात एक बार और समझ लीजिए, एक नॉट लगा हुआ है और ये है आपका फर्स्ट सब्जेक्ट, ठीक है। उसके बाद मैंने इसको ऐड कर दिया बट, और ये है आपका सेकंड सब्जेक्ट, ठीक है। अब जो आपका वर्ब होगा वो डिपेंड करेगा सेकंड वाले किस पर, सब्जेक्ट पर, क्योंकि इसके आगे नॉट नहीं लगा है। अगर इसके आगे नॉट, अ, नॉट लगा होता तो फिर आपका ये जो वर्ब है वो फर्स्ट पे डिपेंड करता। समझ आई ये बात? चलो एक और बात बताती हूँ। देखो एक, अ, हमारे पास दो सब्जेक्ट है यहाँ पे, 1 एंड 2, जिनको हमने ऐड किया है नॉट बट से, ठीक है। अब हमारा वर्ब आएगा। अब वर्ब किस फॉर्म में होना चाहिए, सिंगुलर में होना चाहिए या प्लूरल पे, वो इस बात पे डिपेंड करेगा जो भी सब्जेक्ट विदाउट नॉट है, जैसे कि इसके आगे नॉट नहीं है ना सेकंड वाले के, तो इस पे डिपेंड करेगा, ठीक है। जैसे कि not her friends, uh, not her but her friends were at the party. अब जो ये वर है वो डिपेंड करेगा फ्रेंड्स पे, क्योंकि फ्रेंड्स के आगे नॉट नहीं लगा हुआ है, हर के आगे लगा हुआ है। अब देखिए, अ, नेक्स्ट देखिए, she not her friends is responsible for this, वो नहीं उसके दोस्त रिस्पॉन्सिबल हैं इस चीज के लिए। अब देखिए यहाँ पे दो सब्जेक्ट, सब्जेक्ट को पहले आइडेंटिफाई कीजिए, इसके आगे लिखिए 1, इसके आगे लिखिए 2।
अब मैंने बोला जिसके आगे नॉट होगा उस पर डिपेंड नहीं करेगा। तो जो ये नॉट है आपके फ्रेंड्स के आगे लिखा हुआ है, सेकंड के आगे, तो आपका जो ये वर्ब है किस पे डिपेंड करता है? शी पर। और शी क्या होता है? सिंगुलर, इसीलिए यहाँ पे इज है। ठीक है, आइडेंटिफाई करना आया? बहुत मुश्किल था? नहीं, बहुत मुश्किल नहीं था, पर बस था, रूल था, है ना। तो कोई बहुत बड़ी बात नहीं है कि अगर हमें नहीं आता, बड़ी बात यह है कि हम सीख रहे हैं, we are learning. Rule number 9, if subject of a sentence is each, either, neither, then it takes a singular verb. ये तो डायरेक्ट रूल है, जो मैंने डेफिनेशन दी है रूल नंबर 9 की, आपने पढ़ी। अगर आपका सब, जो सब्जेक्ट है सेंटेंस का, अगर वो है ईच, ईदर, नीदर, तो जो वर्ब होगा वो सिंगुलर होगा। डायरेक्ट रूल, इसमें समझना ही कुछ नहीं है। I invited two friends but neither has shown up. मैंने दो दोस्तों को बुलाया लेकिन कोई भी नहीं आया। नीदर के आपका नीदर आ गया यहाँ पे एज अ सब्जेक्ट, तो आपका यहाँ पे हैव नहीं आएगा। आपने दो दोस्तों को बुलाया है उसके बावजूद भी यहाँ पर क्या आएगा? हैज। सिंगुलर वर्ब लेते हैं ये each, either and neither. Next पढ़िए आप, manager propose two ideas but neither has worked, पर दोनों ही नहीं चले। समझ रहे हैं आप लोग? यहाँ पे आपने कौन सी चीज नोट डाउन करनी थी? Has. Both are in singular, क्योंकि नीदर है यहाँ पर। मैंने नीदर का ही एग्जाम्पल लिया है ताकि मैं चाहती हूँ आप ईच और ईदर का अपनी तरफ से नोटबुक में लिख कर रखें। तो मैं आपको पहले ही बताती रही हूँ कि आपने एग्जाम्पल जो है अपनी तरफ से ज़रूर ऐड करने हैं अपनी लिस्ट बुक में, ठीक है। Rule number 10, after each of, either of, neither of, none of, every one of, one of, etcetera, the noun or pronoun is plural but the verb remains singular. ये मैं आपको लास्ट क्लास भी जब मैंने आर्टिकल्स करवा रही थी तब भी आपको बताई थी, जब भी हम each of, either of, neither of लिखते हैं, इसके बाद हमारा क्या होता है, इन सभी वर्ड्स के बाद हमारा क्या होता है, जो नाउन या प्रोनाउन है, मतलब सब्जेक्ट जो रहेगा वो रहेगा आपका प्लूरल में, लेकिन जो वर्ब होगा वो रहेगा आपका सिंगुलर में। ठीक है, सो इतना ही ये बात है जो मैंने अभी ये ऊपर लिख दिया है। ये वर्ड्स याद करने हैं आपको और ये ऊपर का फॉर्मेट याद करना है। जैसे कि each of the boys was dancing. देखिए जो ये बॉयज है, इट्स अ सब्जेक्ट, नाउन या प्रोनाउन है ये। अब ये हो गया आपका प्लूरल, लेकिन ये जो वॉज है ये क्या है आपका वर्ब है, लेकिन this is in singular form, है ना। नेक्स्ट वन देखिए, one of them has top the list. Them मतलब बहुत सारे लोगों की बात कर रहे हैं, सब्जेक्ट, सब्जेक्ट जो है आपका ये है और ये है आपका प्लूरल, हैज क्या है सिंगुलर में। समझे आप लोग, है ना, बहुत बड़ी बात नहीं थी, बस छोटे सा ये जो आपका रूल है वो याद रखना है आपने। Rule number 11, if the subject of the sentence is everybody, nobody, somebody, anybody, someone, none, everyone, anyone, everything, nothing, anything, etcetera etcetera, then the verb is always singular. फिर क्या होता है, वर्ब हमेशा सिंगुलर होता है। ठीक है, तो आपने, आपके क्या है, ये आपके बन गए हैं सब्जेक्ट। ये सब्जेक्ट है, अगर आपके ये वर्ड्स याद करने हैं आपको, अगर ये सब्जेक्ट हैं तो आपका वर्ब किस फॉर्म में होगा, सिंगुलर फॉर्म में। जैसे कि everyone was planning some music, was playing some musical instrument. हर कोई कुछ ना कुछ म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट प्ले कर रहा था। एवरीवन, एवरीवन आ गया यहाँ पर, तो आपके दिमाग में तुरंत स्ट्राइक होना चाहिए कि जो हमारा वर्ब होगा that will be in singular form. ठीक है, यहाँ पे वर नहीं आ सकता या फिर आर नहीं आ सकता, एवरीवन है। नेक्स्ट आप पढ़िए, someone among my friends likes to read novels. मेरे कुछ दोस्तों में ही से एक है जो कि नॉवेल्स पढ़ना पसंद करता है। समवन, ठीक है, अब यहाँ पे समवन आ गया, इसीलिए जो हमारा लाइक है वो एस हमने ऐड किया है। मैंने अभी बताया आपको एस या ई एस हम ऐड करते हैं वर्ब के साथ to make it singular, right. तो इसीलिए ये जो आपका वर्ब है इट्स इन सिंगुलर फॉर्म। मैं मतलब I read novels a lot, मुझे नॉवेल्स पढ़ना बहुत पसंद है और मैं बहुत सारी नॉवेल्स पढ़ती हूँ।
Rule number 12, if the subject of the sentence is, अगर सब्जेक्ट जो सेंटेंस का है many, both, few, a few, a lot, etcetera, then the verb is always plural. तो अगर आपके ये जो वर्ड्स हैं, अगर ये आपके सेंटेंस में क्या है, सब्जेक्ट है, तो आपका वर्ब किसमें होगा, verb will be in plural form. जैसे कि both are hard working and beautiful, दोनों ही हार्ड वर्किंग है और सुंदर है। बोथ देख रहे हैं आप लोग, बोथ यहाँ पे क्या है, सब्जेक्ट है ऑफ दिस सेंटेंस, तो इसीलिए जो आपका यहाँ पर वर्ब है वो किस फॉर्म में है, it's in plural form. Next, few people are invited, are not invited, कुछ लोग इनवाइटेड नहीं है, फ्यू है यहाँ पर, फ्यू इज योर सब्जेक्ट, ठीक है, इट्स इन प्लूरल फॉर्म। कुछ लोग, एक जो ये जो वर्ड्स हैं ये हमेशा एक से ज्यादा लोगों की बात करते हैं, इसीलिए इनका जो वर्ब है वो प्लूरल होता है। समझ गए आप लोग? चलिए, rule number 13, after both of, a few of, few of, many of, a lot of, etcetera, the noun और pronoun is plural which is followed by plural verb. अगर ये वर्ड्स आपको दिखते हैं जैसे कि both of, uh, a few of, few of, many of, a lot of, तो इसके बाद क्या रहेगा आपका जो सब्जेक्ट होगा वो किसमें होगा, वो भी प्लूरल में होगा और आपका वर्ब भी क्या होगा, प्लूरल में ही होगा। जैसे कि many of the visitors are from Canada. देखिए जो विजिटर्स हैं ये आपका सब्जेक्ट है, सब्जेक्ट है और ये किसमें है, विजिटर्स हैं, एस लगा हुआ है तो ऑब्वियसली ये प्लूरल में है, और जो आर है आपका ऑक्सिलरी वर्ब है और ये क्या है, प्लूरल में है। ठीक है, क्या आपको ये बात समझ आ रही है? क्लियर हुआ आप लोगों को? चलिए, both of them are ready to go next level, वो दोनों ही तैयार हैं नेक्स्ट लेवल पे जाने के लिए। देम, बोथ के बोथ ऑफ है, यहाँ पे देम आपका सब्जेक्ट है और ये है आपका प्लूरल में, आर आपका ऑक्सिलरी वर्ब है and it's in plural form. ठीक है, इतना कुछ डिफिकल्ट है नहीं एक्चुअली, आपको वैसे भी आइडिया हो जाएगा, लेकिन इसमें आपको एक बात ये याद रखनी है कि आपको सब्जेक्ट इनके बाद क्या लगाना है, प्लूरल में लगाना है, उसके बाद आपका वर्ब का उतना प्रॉब्लम नहीं रहेगा, है ना। तो ये चीज आपने याद रखनी है कि सब्जेक्ट इसके बाद क्या आएगा, प्लूरल आएगा। Rule number 14, after many, great many या फिर अ गुड मैनी एक्सेट्रा के बाद noun is always plural which is followed by plural verbs. देखिए अब ये तीन आपको कहीं पे भी दिखेंगे तो आपका जो सब्जेक्ट होगा वो क्या होगा, प्लूरल में होगा, और प्लूरल सब्जेक्ट को हम प्लूरल यहाँ पे वर्ब के साथ क्या करवाएँगे, फॉलो करवाएँगे, ठीक है। तो आपने इसमें मेन इसमें भी कौन सी बात याद रखनी है, अगर आपको ये वर्ड्स दिखते हैं तो आपने सब्जेक्ट को प्लूरल रख-, रखना है और उस प्लूरल सब्जेक्ट के साथ ही आपको वर्ब को एग्री करवाना है। A good many number of students were present, बहुत सारे बच्चे, अ, क्या थे, प्रेजेंट थे। जैसे अब यहाँ पे आप सब्जेक्ट चेक कीजिए, स्टूडेंट्स जो है आपका सब्जेक्ट है, ठीक है, ये सब्जेक्ट है और ये क्या है, सिंगुलर, और ये वर जो है आपका वर्ब है, ऑक्सिलरी वर्ब है आपका, और इट्स इन प्लूरल, ठीक है। मैंने ये सिंगुलर बोला है कि प्लूरल बोला है, क्या लिख दिया मैंने, हाँ तो ये प्लूरल है क्योंकि ये एस लगा हुआ है ना। अब देखिए, a great many boys are playing football in the ground. अब बॉयज जो है आपका सब्जेक्ट है और ये क्या है, सिंगुलर में है, ओ सॉरी प्लूरल में है क्योंकि ये एस लगा हुआ है। एस देखते ही समझ जाएँगे आप, लेकिन हर किसी में एस का मतलब वो प्लूरल ही नहीं होता है, वो अलग चीज है, वो मैं आपको कभी बाद में बताऊँगी। लेकिन फिलहाल आप ये समझिए कि ये जो है वो सब्जेक्ट प्लूरल है और ये वर्ब जो है इसीलिए प्लूरल फॉर्म में हुआ है यूज। ऑलराइटी, चलिए ये है आपका रूल नंबर 15। तो रूल नंबर 15 आज आपके लिए लास्ट रूल होगा, उसके बाद के जो रूल्स रह जाएँगे वो मैं कल आपको क्लास में कंप्लीट करवाऊँगी, ठीक है। आज के लिए इतना ही होगा। So after a number of, a large number of etcetera, the noun is plural which is followed by a plural verb. अगर आपको ये वर्ड दिखता है अ नंबर ऑफ या अ लार्ज नंबर ऑफ, तो आपका क्या होगा इसमें, जो आपका सब्जेक्ट होगा वो किसमें होगा? प्लूरल होगा। और जिसके साथ आपको वर्ब एग्री करवाना है वो भी प्लूरल में ही करवाना होगा। जैसे कि a number of citizens have belief in it, बहुत सारे सिटीजन इसमें बिलीफ रखते हैं। अब देखिए जो सिटीजन्स है ये आपका सब्जेक्ट है और ये है प्लूरल फॉर्म में, ठीक है। हैव जो है आपका verb as a auxiliary verb use हुआ है और ये भी आपका किसमें है? प्लूरल में, ठीक है। A large number of people, people जो है आपका सब्जेक्ट है एंड, uh, लोग तो हमेशा प्लूरल में ही हो गए, को, कोई एक इंसान लोग होते हैं क्या? नहीं। सो आर आपका ऑक्सिलरी वर्ब है जो कि प्लूरल में है। Believers of God Shiva, God Shiva के बिलीवर्स होते हैं। क्या ये रूल 15 जो मैंने अभी तक बताए हैं, अ, आपको क्लियर हुए हैं? अगर क्लियर हुए हैं तो मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा कि आप आज की क्लास आपको कैसी लगी और कितना समझ आया आपको, या फिर कुछ, अ, पॉइंट्स जो नहीं भी समझ आए हैं तो कौन से पॉइंट्स हैं जो आपको समझ नहीं आए हैं, है ना, ताकि मैं आपको वो पॉइंट्स आपको मतलब नेक्स्ट क्लास में क्या कर सकूँ, क्लियर कर सकूँ। तो आज हमने क्या किया है, आज हमने किया है सब्जेक्ट वर्ब एग्रीमेंट की आधी क्लास, हाफ क्लास आज हमने कर ली है। और इससे पहले हम कर चुके हैं, क्या क्या कर चुके हैं, parts of speech and articles. आपके पार्ट्स ऑफ स्पीच में आपके बहुत सारे टॉपिक्स कवर हो गए हैं, बल्कि मैंने आपको एक्स्ट्रा ही करवा दिया है, उतना आपको ज़रूरत नहीं थी, लेकिन मैंने सोचा क्योंकि आपको फिर चीज़ें क्या होंगी कि फिर मैं बोलूँ कहीं और से पढ़ के आइए, तो आप वो सब मतलब आधी क्लास यहाँ आधी क्लास वहाँ, ऐसा तो आप कर नहीं सकते, तो इसीलिए मैंने सारा आपको कंप्लीट करवा दिया है, ठीक है। जो भी मैंने आपको पढ़ाया है एक्स्ट्रा ही पढ़ा दिया है, तो एक्स्ट्रा पढ़ा हुआ कभी घाटे में नहीं जाता, ठीक है। तो इसकी क्लास भी हमारी कल ख़त्म हो जाएगी। उसके बाद आपका वर्ड ऑफ द डे चल ही रहा है, जिसमें आपके 3-4 टॉपिक्स क्या होते हैं कवर होते जा रहे हैं। आज आप अपनी Syllabus वाली क्लास में दोबारा जाइएगा और देखिएगा कि आपके कितने टॉपिक्स मैंने करवा दिए हैं और कितने टॉपिक्स बच गए हैं। इसके बाद मैं आपकी क्लास लेने वाली हूँ मोडाल्स की, ठीक है। उसके बाद एक दो जो टॉपिक्स बच जाएँगे वो भी करवाने के बाद आपका इंग्लिश का क्या होगा, कोर्स कंप्लीट हो जाएगा, ठीक है। तो आज अगर आप फर्स्ट टाइम हैं इस चैनल पर commerce Axis पर, तो please like share and subscribe this channel Commerce Axis, जहाँ पर हम आपको UPPCL का कंप्लीट फ्री कोर्स प्रोवाइड करवा रहे हैं फॉर UPPCL, ठीक है, commerce and English. So thank you so much for watching me here on Commerce Axis. It's time to sign off now. Thank you so much.